नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Physical Education Adda के ऊपर, जहां आपको फिजिकल एजुकेशन स्पोर्ट्स की हर अपडेट जो है समय समय पे हमारे द्वारा आपको दी जाती है। तो उसी कड़ी में भाई एक आप इसको शिक्षा भी मान सकते हो या कुछ भी मानो यार, एक जो मूर्खता भरे, मूर्खतापूर्ण जो डिसीजन हम लाइफ में लेते हैं खुद को बर्बाद करने के, उससे रिलेटेड एक ये छोटा सा मैसेज मैं आपको देने की कोशिश करूँगा। मैसेज क्या है, बड़ा इंटरेस्टिंग है और मेरे को पता चला कि एक बंदे ने अपने पैर पे जो कुल्हाड़ी मारी है और मैं चाहता हूँ कि इस मैसेज के थ्रू वहाँ तक मेरा मैसेज जाए हर हाल में। और जिसने भी कुल्हाड़ी चलाई है ना, वो रियल में मेरा ये मानना है कि 99% मेरी वीडियोज़ पक्का देखता मिलेगा। और मैं सिर्फ एक बंदे की बात नहीं करूँगा कि सिर्फ एक बंदे ने कुल्हाड़ी चलाई होगी, बहुत सारे बच्चे कोशिश करते हैं कुल्हाड़ी चलाने की, कुछ बड़े ख्वाब लेके वो चलते हैं और फिर जो उनको हासिल होता है वो भी हाथ से छूट जाता है। तो ये एक सोशल सा मैसेज भी हो सकता है आप सभी के लिए, और आपकी नॉलेज में कोई है तो उसके लिए भी एक अवेयरनेस का मैसेज हो सकता है। भाई मामला क्या है उसके ऊपर मैं प्रकाश डालूं उससे पहले चाहूँगा कि आप अगर चैनल पे पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको अपडेटेड जानकारियाँ और ऐसे ऐसे ज्ञान के भंडार जो मिलते रहते हैं, जैसे मैं आज देने की कोशिश करूँगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक है, तीनों के द्वारा आप हमसे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक है, Physical Education Adda App का लिंक है, इसके अलावा इंस्टाग्राम हैंडल का लिंक है। पता है भाई मामला क्या है? मामला जुड़ा है मेरे पास आए एक मैसेज से जिसमें क्लियर कट बताया गया कि फला बंदे ने, फला बंदा वहाँ पे जॉब करता है, उसने जॉब के साथ बीपीएड की है। मैं, मेरे को नहीं पता क्लियरली उसने ऐसा किया है नहीं किया, लेकिन एक बात बता दूं, जहाँ पे आग लगती वहाँ पे धुआं जरूर उठता है और ये धुआं जो है उठ रहा तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। और वो जो बंदा मैं बात कर रहा हूँ जिसके बारे में मेरे पास इंफॉर्मेशन आई, वो डीओई में या डीएसएसबी में जॉब कर रहा है एट प्रेजेंट टाइम, और उसने बीपीएड कर ली जॉब के साथ, रेगुलर कोर्स है, फिर भी मूर्खता भरे, मतलब मूर्खतापूर्ण डिसीजन हम कैसे ले लेते हैं लाइफ में, एक रेगुलर कोर्स करने का रिस्क हम ले लेते हैं विद जॉब। अभी लास्ट ईयर जब कॉलेजेस में एडमिशन हो रहे थे तो एक मेरा नॉन बच्चा हरियाणा डी ग्रुप में जॉब करता है और उसके साथ कोई थर्ड पर्सन एडमिशन लेने के लिए गया हुआ था। स्पोर्ट्स पर्सन अक्सर करते हैं भाई, कॉलेजेस में एडमिशन ले लेते हैं, सबको पता है, बेसिक सी बात है, वो प्रैक्टिस करते हैं कॉलेज में, सिर्फ एग्जाम देने जाते हैं, ठीक है, इतना चलता है भाई, आ, कम से कम आप कहीं पे जॉब नहीं कर रहे तो चलता है। लेकिन उसके साथ एक बच्चा और था डी ग्रुप का, जो हरियाणा डी ग्रुप में जॉब करता है स्पोर्ट्स कोटे से, और वो बीपीएड में एडमिशन लेने के लिए गया। जैसे ही मेरे को पता चला, मैंने उसको स्पष्ट मना कर दिया कि आप अपने जीवन को झंड करने के लिए डिसीजन ले रहे हो। किसको पता है इसका एक रीजन और क्या झंड क्यों होता है? आप आज जॉब कर रहे हो एट प्रेजेंट टाइम, ठीक है, प्रेजेंट में, और आज ही आप कोर्स कर रहे हो, तो ये लाइफ टाइम के लिए आपने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार ली। कोई भी बंदा एक आरटीआई में आपके पांख, आपकी पंख जो फाड़ देगा, मैं ज़्यादा अपशब्द यूज नहीं करूंगा, फट जाएगी। मैं कह रहा हूं जिस दिन आरटीआई लगी, विद जॉब आप रेगुलर कोर्स कर ही नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल आप 10 साल जॉब कर लेते हो, 10 साल बाद अगर ये मुद्दा उठा ना, सब कुछ आधार कार्ड से जुड़ गया, तो भी पंखे पाटने तय हैं आपके, आपको कोई नहीं बचा पाएगा, मैं लिख के दे सकता हूँ। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आपका एक डिसीजन आपके पूरे जीवन की वाट लगा सकता है। आपके पास अब वो बच्चा बीपीएड में एडमिशन ले लेता और मेरे को नहीं पता चलता तो यकीनन वो ले लेता और बीपीएड भी कर लेता, लेकिन मेरा हौसला नहीं हुआ कि मैं उसको मिसगाइड कर दूं। मैंने उसके एडमिशन को रोका और उसने फिर एडमिशन भी नहीं लिया। ये भी अच्छी बात है, क्योंकि कल को कुछ भी हो सकता है। आप कहीं जॉब नहीं करते फिर कहीं से बीपीएड कर लीजिए, वो एक अलग मामला है। आपने फर्जी बीपीएड कर ली लेकिन आप घर बैठे हो, आप स्पोर्ट्स पर्सन हो, वो एक अलग मैटर है। लेकिन जॉब के साथ आप बीपीएड करने का हौसला कर रहे हो, मतलब आपसे बड़ा खतरनाक आदमी कोई नहीं हो सकता दुनिया में, जो अपने आप को बर्बाद करने के लिए आप पहले तो लाख रुपए बीपीएड की फीस पे करते हो, फिर डीएसएसबी का एग्जाम भी क्लियर करते हो और नौकरी ज्वाइन करने की हिम्मत कर लेते हो। यार आपने कलर्ड कॉपी निकलवा ली, मान लिया आप कहीं नहीं कुछ काम कर रहे थे तो भी आपके ऊपर, मतलब आपके पास कुछ खोने का नहीं, खोने, खोने को नहीं है, लेकिन आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हो फिर भी हौसला कर लेते हो। यार कितने विचित्र लोग भरे पड़े हैं इस समाज के अंदर, समझ नहीं आता, मतलब कितना बसड़, कितने बसड़ इंसान हो यार आप लोग। भाई जिस बंदे की मैं बात कर रहा हूँ, मेरा, मेरे को भरोसा है कि वो बंदा मेरी वीडियोज पक्का देखता मिलेगा, क्योंकि ऐसे लोगों को जानकारी की उम्मीद रहती है कि भाई यूट्यूब पे कोई जानकारी आएगी। लेकिन मैं कह रहा हूँ आप जॉब पे हो, आप रिश्वत ले लेते हो, वहाँ पे आपके पास ऑप्शन होता है भाई सौ तरह से वो करके बच जाओ, लेकिन यहाँ तो क्लियरली एक आरटीआई आपकी पंखे पाड़ देगी, एक आरटीआई। उस दौर में आपने बीपीएड की कॉलेज में एडमिशन चला और उसी, उसी दौर में आप रेगुलर जॉब भी कर रहे हो। अरे आपको करनी है तो विदाउट पे हो जाओ आप, कम से कम सोच समझ के तो करो यार कुछ काम। और आपका कोई नॉन करने की सोच रहा तो उसको रोकें। आप जीवन बर्बादी के रास्ते पर चले हुए हैं, आपको कोई नहीं बचा पाएगा जब आप फंसेंगे बुरी तरह से। आपसे रिकवरी मांगी जाएगी, 420 का केस लगेगा, खत्म हो जाएगा आपका जीवन, कुछ नहीं बचेगा। जो रिस्पेक्ट आपने समाज में एक जॉब क्लर्क की जॉब पाके कमाई थी वो खत्म हो जाएगी एक मिनट में। मैं कुछ सार्वजनिक नहीं करूंगा यहाँ पे कि कौन है क्या है, वो, वो डजेंट मैटर, मेरे लिए मायने नहीं रखता, लेकिन मैं ये सीख सबको दे रहा हूं भाई, आप क्लर्क की जॉब लग गए, आप और उसके बाद आपको लगता है कि मेरे को टीचर भी लगना, अगर आप, अगर आपको टीचर लगना तो विदाउट पे के क्यों नहीं करते यार। मेरे को इतना गुस्सा आया हुआ इस बात के ऊपर कि कितना मतलब खुद को बर्बाद करने के लिए कैसे लोग आंख मीच के कहीं पे भी एडमिशन ले लेते हैं रेगुलर कोर्स में। अरे कौन सा आपको करोड़पति बनना है, जो भी तो करनी है, घर ही तो चलाना है, लेकिन आपके पास जो उसको खोने के लिए भी तैयार हैं आप। और अब भी मैं कह रहा हूं, जिस जिन्होंने भी कर रखी है ना, वो अपनी बीपीएड को दबा के रखें अपनी दादी या माँ के संदूक में, बिल्कुल तलहटी में। अगर एक भी आपके किसी एंटी आदमी को पता चला जो आपसे खुश नहीं है किसी भी मामले में, चाहे वो किसी भी तरह से इरिटेट हो, तो आपकी धज्जियां उड़ने वाली हैं, कुछ नहीं बचेगा आपके पास, ना आप उसका कुछ उखाड़ पाओगे। ठीक है, हालांकि हम इंडिया में रहते हैं, जैसे मेरे पास मैसेज आया तो उन्होंने पूछा कि क्या होगा सर, मैंने कहा बी पॉजिटिव, सब अच्छा होगा कोई और उनका ये मानना था कि इसके ऊपर एक्शन कौन ले, कोई राइट पर्सन। तो मैंने कहा कि आपको कोई राइट पर्सन नहीं मिलेगा। इंडियन हम, हम हमें ये सब झेलने की आदत है और हम आवाज़ भी नहीं उठाएंगे। आवाज़ कौन उठाएगा? जो उससे किसी बात को लेकर परेशान है या उनके परिवार के किसी से दुश्मनी, वो एंटी आदमी आवाज़ उठाएगा। सिस्टम को ठीक करने वाला कोई आवाज़ नहीं उठाएगा और ना ही मिलेगा सिस्टम को ठीक करने वाला। भाई मैं लिख के दे सकता हूँ, हम सिर्फ अपनी परेशानियों में भगत सिंह बनते हैं, अदरवाइज हमें कोई मतलब नहीं होता। This is the last truth, hard truth है, ये सच्चाई है अंतिम। हम खुजली तभी करते हैं जब, जब मेरे को हो रही हो, नहीं तो अदरवाइज मेरे को पड़ोसी की खुजली से कोई लेना देना नहीं है। आप चाह के भी सिस्टम को ठीक नहीं कर पाओगे, क्योंकि किसके पास है भाई इतना टाइम, कौन भड़क ले फालतू किसी, किसी के खिलाफ शिकायत करके। शिकायत तो वही करेगा ना जिसकी उससे दुश्मनी है पहले। और लाइफ बहुत बड़ी होती है भाई, साठ आप पचास आप तीस साल जॉब करके और इकतीसवें साल में आपकी किसी के साथ नहीं बनी और उसको पता चलेगा ना, तो समस्या होने वाली है आपके साथ, आपको कोई नहीं बचा पाएगा। फर्जी काम फर्जी होता है और हमेशा फर्जी ही रहेगा भाई, मेरा ये मानना है। और ये सीख है उन लोगों के लिए जो हौसला कर लेते हैं जॉब के साथ बीपीएड करने का। कितना डेंजरस खेल खेला यार जिसने भी खेला। और ये सिंगल केस नहीं है, एक बात और भी मैं बता दूं आपको, इस साल सतासी ओब्लिक बीस में बहुत सारे केसेस ऐसे आए हैं जो कहीं पे जॉब कर रहे थे या कहीं से फर्जी डिग्रियां लेके आए हैं, लेकिन फर्जी डिग्री ले आए वो अपने घर थे, ठीक है, वहाँ पे वो कहीं पे काम नहीं कर रहे, कहीं पे प्रूफ नहीं है, हालांकि फंस सकते हैं, वो भी कोई बड़ी बात नहीं है, वो भी गलत काम है, लेकिन जॉब के साथ जिसने बीपीएड या मास्टर डिग्री करने की कोशिश की है वो झमेले में फंसेगा, उसे देश के प्रधानमंत्री भी नहीं बचा पाएंगे अगर आपके क्लास आपके खिलाफ एक भी प्रूफ इकट्ठा हुआ तो। भाई मेरे को तो बड़ा डर लगता है जब ऐसी बातें सुनने को मिलती तो मैं तो सोच के भी कांप जाता हूँ कि कैसे इतना हौसला कर लेते हैं कुछ लोग, कैसे सोच लेते हैं कुछ ऐसा करने की लोग।
कितना डेंजरस काम करते हैं भाई। बड़ा दुख हुआ मेरे को ये जानकर जब मेरे पास ये मैसेज आया। हालांकि हम, पता है मेरा, मैं, मैं मैसेज क्यों दे रहा हूँ, इसका भी एक कारण है। मैं नहीं चाहता यार किसी का जीवन खराब हो। हमारे पास जो है ना वो भी हमसे दूर चला गया ना, फिर कुछ नहीं बचेगा यार। पता है बेरोजगार बच्चा कहीं से डिग्री ले आए, वो परेशान है यार। जब एक बंदे के पास ऑलरेडी जॉब है फिर भी वो, हम मानते हैं ना जो जॉब लगता है एजुकेटेड होता है, और देखो कितनी मूर्खतापूर्ण निर्णय हम लाइफ में लेते हैं कि जॉब के साथ हम डिग्री को करने की सोचते हैं, जबकि हमें पता है रेगुलर कोर्स है, फिर भी हम स्मार्ट बनते हैं क्योंकि पैंतीस चालीस हज़ार की जॉब से कुछ नहीं होना, हमें सत्तर हज़ार की जॉब चाहिए, है ना। लेकिन हासिल कुछ नहीं होना, जो आपके पास आप उसको भी खो दोगे यार। बड़ी तकलीफ दे बात होती है। देखो चाहे आपने कुछ भी गलत काम किया हो यार, इससे बड़ा गुनाह नहीं हो सकता। आप अपने साथ साथ अपने परिवार के जीवन को भी ख़त्म करने वाले हैं। जो जिसने भी आपको सलाह दी ना, और ये ऐसा नहीं होता कोई ना कोई सलाह देता है और सलाह ले लेते हैं लोग, जिसने आपको सलाह दी ना जॉब के साथ ऐसा करने की, वो आपके जीवन का सबसे बड़ा दुश्मन, आपका सबसे बड़ा दुश्मन। मैं इस बात के ऊपर एक घंटा भी लेक्चर दे सकता हूँ यार, लेकिन बड़ा बुरा फील हुआ भाई जब मेरे को ऐसी सूचना मिली। और मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य इतना मात्र है, मेरे को नहीं पता किसने किया क्या किया, लेकिन अगर आप भी करने की सोच रहे हो, कहीं पे जॉब कर रहे हो, तो इस विचार को त्याग दें, अपने जीवन को बर्बाद ना करें, भगत सिंह ना बने। हालांकि हमें खुजली होती है, जब तक ठोकर नहीं लगती तब तक समझ नहीं आता है। तो मैं नहीं चाहता यार कि जीवन का हर प्रयोग आप अपने ऊपर ही करो, दूसरों से भी सीख ले सकते हो आप थोड़ी बहुत लाइफ में। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से कि ऐसा गुनाह ना करें, आपसे हाथ जोड़ के विनती है, मत बर्बाद करें अपने जीवन को, मत तहस नहस करें अपने जीवन को, ख़त्म हो जाएगा सब कुछ। परिवार को आप मुसीबत में डालने वाले हैं, हर किसी को मुसीबत में डालने वाला काम मत करें। I request all of you, हाथ जोड़ के विनती है भाई, देखो छोटा है बड़ा भाई जो भी मेरे को मानो, लेकिन ऐसा मत करो यार, छोड़ दो यार फिजिकल डिपार्टमेंट के साथ क्या हो रहा है क्या नहीं उस बात को, लेकिन अपने जीवन को बर्बाद मत करो। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि डिपार्टमेंट के फेवर में बोलूँ, लेकिन जो आज गलत कर रहे हैं ना, मैं उनको समझा रहा हूँ अपना छोटा बड़ा भाई मान के कि अपने आप को मत बर्बाद करो यार, कुछ नहीं बचेगा लाइफ में, कुछ भी नहीं। आपने जो कमाया वो सब चला जाएगा, धज्जियां उड़ जाएंगे, आप चोर बन जाओगे अपनी फैमिली की नज़रों में। बाकी आपकी मर्जी है भाई। मेरे को मैसेज मिला, बड़ी तकलीफ हुई और मैंने इसी बात के ऊपर आपको ये मैसेज देने की कोशिश की है, ऐसा गुनाह ना करें भाई, ठीक है। और अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही भाई। मेरी कोई बात किसी को बुरी बुरी लगी हो तो उसके लिए मैं अब भी माफ़ी चाहूँगा। आप हो सकता है ज़्यादा शाणे हो मेरे से तो आप अपनी कर लें, लेकिन जिस दिन आपको कोई लतिया देगा, जिस दिन 20 साल बाद भी अगर आपको कोई लतिया दे तो एक बार मेरे वीडियो पे कमेंट ज़रूर करना कि मैं ठीक कह रहा था। उससे ये मिलता है कि मैं सही दिशा में कोशिश कर रहा था, ये संतुष्टि मिलेगी, मेरे को सेटिस्फेक्शन मिलेगा। लेकिन करना ज़रूर जिस दिन आप फंसो, क्योंकि मेरे को पता है मेरी वीडियोज वो लोग भी देर, दे, देख रहे हैं जो बैकडेट में डिग्री करके आए या जो जॉब के साथ डिग्री कर गए, सब देखते हैं, मेरे को पता है। क्योंकि ऐसे लोग इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करते हैं अलग अलग सोर्सेज से, तो वो पहुंच जाते हैं यूट्यूब पे। जो ओरिजिनल स्पोर्ट्स वाला होगा ना, वो जुड़े ना जुड़े कोई मायने नहीं रखता, वो मेरे को ये पता है। लेकिन जो गलत करते हैं ना, उनको हमेशा ये लगता है कि कहाँ से क्या खबर आएगी या नहीं आएगी, ऐसी कोई खबर आएगी नहीं। तो ये भी एक खबर आ गई है भाई, खतरे की घंटी बजी हुई है उनके लिए भी जिन्होंने फर्जी डिग्रियां भी की और जिन्होंने जॉब के साथ भी की। तो अब लगभग सबकी जॉब जॉब पक्की है जिसका ई डोजियर फिल हो गया सतासी अब्लिक बीस में, क्योंकि मामला स्पीड पकड़ेगा, अब कुछ ना कुछ बड़ा धमाका होना इस भर्ती में, ये तय है। तो भाई यही थी जानकारी आप सभी के लिए। आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं और इसी प्रकार की जानकारियों के लिए आप हमसे जुड़े रह सकते हैं। भाई नॉलेज कह सकते हो, जानकारी भी कह सकते हो। वीडियो को लास्ट तक आपने देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you.